सबसे पहले तो आप सभी लोगों को नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। व्रत में अक्सर ये समझ नहीं आता कि रोज नाश्ते के लिए क्या बनाएं, खाने के लिए क्या बनाएं। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही हल्का फुल्का झटपट बनने वाला मात्र एक छोटी चम्मच तेल में तीन ही चीजों से बहुत ही यूनिक रेसिपी, और इसका नाम है व्रत वाले रोस्टी। जितने ये सुनने में अट्रैक्टिव लग रहे हैं ना, खाने में तो इतने टेस्टी हैं कि आप बिना व्रत के भी इनको बनाना चाहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
हाय एवरीवन, मैं हूँ पारुल, CookwithParul में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
व्रत वाले टेस्टी रोस्टी बनाने के लिए सबसे पहले हम बनाते हैं उसका साथ देने वाली एक बहुत ही झटपट बनने वाली इंस्टेंट व्रत की चटनी। उसके लिए यहाँ मैंने लिया है आधा कप दही। दही को मैंने बिल्कुल बढ़िया से फेंट लिया और इस तरीके का एकदम स्मूथ मैंने तैयार कर लिया है, क्योंकि भाई अब व्रत की कोई चीज बनाओ तो साथ में कोई चीज होनी चाहिए ना, चटनी वगैरह, तभी तो मजा आएगा। अब फिटे हुए दही में सबसे पहले हम डालेंगे आधा छोटी चम्मच सेंधा नमक यानी व्रत वाला नमक। अगर आप रेगुलर में खा रहे हैं तो आप अपना नॉर्मल नमक डाल सकते हैं। अभी की जो सिचुएशन है उसमें हम सभी को देखना है कि कम सामान में कुछ हेल्दी जो हमारी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करे ऐसी कोई चीज हम बना पाए। तो बहुत ही अच्छा नाश्ता है व्रत के लिए और रेगुलर अपने रोज के नाश्ते के लिए भी। साथ ही इसमें जाएगा आधा छोटी चम्मच काली मिर्ची पाउडर। सारी चीजें मैं वो डाल रही हूँ जो हम व्रत में यूज करते हैं। एक हरी मिर्च बारीक कटी हुई। और अपनी चटनी को सुपर डिलीशियस बनाने के लिए मैं यहाँ डाल रही हूँ दो छोटे चम्मच भुनी हुई मूंगफली। मूंगफली जो सिंपल वाली होती है ना, उसको तवे पर डालकर आप भून लें, छिलका हटा दें और इस तरीके से दरदरा आप पीस सकते हैं। मूंगफली व्रत में भी खाई जाती है, इससे स्वाद इस डिप का बहुत ही बढ़ जाएगा। इतना टेस्टी लगेगा कि आप सारी व्रत की चीजें इसी के साथ खाना चाहेंगे। और ये गया इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब सभी चीजों को अच्छी तरीके से करेंगे मिक्स। लीजिए हमारी व्रत की हेल्दी टेस्टी इंस्टेंट चटनी है बिल्कुल तैयार। दही में होता है कैल्शियम और ये हमारे पेट को ठंडक भी देता है, तो उस हिसाब से चटनी बहुत ही हेल्दी है और टेस्टी तो है ही। तो लीजिए हमारी व्रत की झटपट चटनी तैयार हो गई है। फटाफट बनाते हैं बहुत ही टेस्टी हेल्दी व्रत रोस्टी। व्रत वाले टेस्टी रोस्टी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं तीन उबले हुए आलू। ये मैंने मीडियम साइज के तीन उबले हुए आलू लिए हैं। आलू लीजिए, आलू को उबाल लीजिए, उबाल करके जब ठंडे हो जाएं छील करके इस तरह आप ले लें। सबसे पहले हम करेंगे बढ़िया से मैश। तो एक मैशर से या आप कद्दूकस से ग्रेट करके भी इसको मैश कर सकते हैं। बिल्कुल इस तरह करना है कि लम्स ना रहें, एकदम फाइन स्मूथ इसका मैश हम तैयार करेंगे। तो इसको भी रखते हैं अलग। अब जो नेक्स्ट चीज है हमारे व्रत के रोस्टी बनाने के लिए सबसे जरूरी वो है समा का चावल, यानी व्रत वाला चावल। ऐसा होता है ना, गोल गोल मिलता है, जिसे आप सामक राइस भी बोलते हैं, भागर भी बोला जाता है, मोर ध्वज भी बोला जाता है, श्याम राइस भी बोलते हैं। हर स्टेट में इसके अलग अलग नाम है, लेकिन इन दिनों आपको बहुत ही इजीली ये व्रत वाला चावल कहीं भी मिल जाएगा। हेल्दी होता है, बहुत ही पौष्टिक होता है। मैं आपको पास से दिखाती हूँ।
कुछ इस प्रकार के इसके दाने होते हैं देखिए, और इससे बनने वाली डिशेस का तो पूछिए मत, खाने में भी टेस्टी और हेल्दी भी। तो बस यहाँ पर मैंने ये लिए हैं एक कप। घर का कोई भी कटोरी या मेजरमेंट के लिए कप सेट कर ले, उसके अनुसार आप इसका रेशियो ले सकते हैं। तो ये एक कप मैंने सामक राइस लिया है। इस चावल को मैंने दो घंटे पहले भिगो दिया था पानी में। तो देखिए बढ़िया से चावल हमारा फूल गया है, परफेक्ट। अब इसके ऊपर का सारा पानी हम निकाल देंगे। ये लीजिए, सारा पानी मैंने इसका निकाल दिया है, चावल बिल्कुल बढ़िया से फूल गया है। अब आप लीजिए एक ग्राइंडिंग जार और ग्राइंडिंग जार में सारा राइस हम भीगा हुआ डाल देंगे। और ये थोड़ा सा मैंने दो चम्मच पानी डाला है उसी बोल में, जो भी थोड़ा बहुत राइस था वो इसमें हम ऐड कर देंगे। अब इसमें जाएगा अपने रोस्टी को फ्लेवरफुल और हेल्दी बनाने के लिए आधा कप दही, सिंपल फ्रेश दही है, घर का जमा हुआ। जिस कप से आपने चावल लिया ना, उसी कप का आधा कप आप दही ले लें। अब आप सोच रहे होंगे पारुल बिना दही के बना सकते हैं क्या? आप बिना दही के भी बना सकते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि इस रोस्टी को आप दही डालकर ही बनाएं। दही से एक तो इसका स्वाद बढ़ेगा, फ्लफी हमारे व्रत के रोस्टी तैयार होंगे। अब बढ़िया से एकदम फाइन पेस्ट हम इसका तैयार करेंगे। बढ़िया से ब्लेंड कर लेते हैं। और ये लीजिए, मैंने बढ़िया से चावल को पीस लिया दही के साथ। ये देखिए एकदम स्मूथ पेस्ट, ऐसे छूने पर आपको ये बिल्कुल चिकना सा लगेगा। देखिए कितनी जल्दी ये पिस जाता है, कोई मेहनत ही नहीं है। अब जो आलू हमने तैयार किए थे ना मैश करके, इस बोल में सारे बैटर को हम इस आलू वाले बोल में डाल देंगे। अब इसमें जाएगी दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च स्वाद अनुसार, एक छोटी चम्मच बारीक ग्रेटेड अदरक। जो भी चीज आप व्रत में नहीं खाते उसको ना डालें, उसके बगैर भी आप ये बना सकते हैं। मैं ज्यादातर चीजें वही ले रही हूँ जो हम फास्ट में खाते हैं। साथ में अब इसमें जाएगा आधा छोटी चम्मच काली मिर्ची पाउडर, एक छोटी चम्मच व्रत वाला सेंधा नमक। और ये मैं डाल रही हूँ फ्लेवर के लिए दो छोटे चम्मच दरदरी कुटी हुई भुनी हुई मूंगफली यानी रोस्टेड मूंगफली। बहुत ही बढ़िया लगती हैं इसमें ये रोस्टेड मूंगफली, आप जरूर डालिएगा, बहुत ही बढ़िया आपको इसका फ्लेवर लगेगा। वैसे चाहें तो आप इसके बगैर भी तैयार कर सकते हैं। साथ ही इसको और भी टेस्टी बनाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट यानी सूखा वाला नारियल का बुरादा, जिसे आप नारियल का बूरा भी बोलते हैं। बहुत ही अच्छा लगता है इसमें, हो तो जरूर डालें, वरना इसके बगैर आप तैयार कर लें। और फाइनली गया बारीक कटा हुआ हरा धनिया। सभी चीजों को करेंगे बढ़िया से आलू के साथ मिक्स, एकदम स्मूथ इसका बैटर तैयार करेंगे। और ये देखिए बहुत ही बढ़िया बैटर हमारा तैयार हो गया है आलू के साथ। ये देखिए परफेक्ट, बिल्कुल ऐसी कंसिस्टेंसी, ना बहुत ज्यादा पतला ना बहुत ज्यादा गाढ़ा। अगर यहाँ पर थोड़ा भी ऐसा लगे आपको कि आलू कम लग रहा है तो आप थोड़ी सी आलू की मात्रा और बढ़ा सकते हैं, या आपको लगे बहुत ज्यादा गाढ़ा है तो थोड़ा सा दही इसमें और ऐड कर ले या थोड़ा सा पानी ऐड करके उसकी कंसिस्टेंसी को बैलेंस कर सकते हैं। और अपनी व्रत वाली रोस्टी को एकदम फ्लफी स्पॉन्जी बनाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ एक सैशे इनो फ्रूट सॉल्ट। अगर आप व्रत में खाएं तो आप डालें, वरना इसके बगैर भी आप बना सकते हैं, बहुत अच्छी बनेगी। थोड़ा सा इसके ऊपर डालेंगे एक छोटी चम्मच पानी इसको एक्टिवेट करने के लिए। देखिए बबल्स आ गए ना, जेंटली मिक्स कर देंगे। अब जब आप इससे रोस्टी बनाएंगे वो काफी जालीदार, फ्लफी, हल्के हल्के बहुत स्वादिष्ट बनेंगे। अब जैसे आपका फास्ट है तो आप इस बैटर को बगैर इनो फ्रूट सॉल्ट डाले इसी तरह फ्रिज में तीन दिन के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। फिर जब मन चाहे निकाल करके अपना रोस्टी तैयार किया जा सकता है। अगर इनो फ्रूट सॉल्ट ना हो तो यहाँ पर आप आधा छोटी चम्मच खाना सोडा होता है ना, बेकिंग सोडा, वो भी डाल सकते हैं। व्रत वाली रोस्टी बनाने के लिए मैं यहाँ ले रही हूँ इस तरीके का छोटा पैन। जैसा अब ये मैंने छोटा वाला पैन लिया है, आपके पास बड़ा पैन हो उसमें बना सकते हैं, नॉन स्टिक तवा हो तवे पर बना सकते हैं, किसी भी तरीके से इसको बनाया जा सकता है। गैस को ऑन करेंगे, फ्लेम को कर देंगे लो। थोड़ा सा लेंगे घी। आप व्रत में जो भी घी तेल जो यूज करते हो वो आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। बहुत ही कम घी ऑयल में ये चीजें बन जाती हैं। पैन हल्का गर्म हो गया है, फ्लेम को कर दीजिए बिल्कुल लो। और अब इस पर हम डालेंगे हमारा तैयार व्रत वाला रोस्टी का बैटर। मैं लगभग तीन लडल फुल डाल रही हूँ, आप अपने अनुसार छोटा पतला बड़ा जैसे चाहें वैसे बना सकते हैं। ये लीजिए, तो मैंने इसको डाल दिया और अब आप फ्लेम बिल्कुल लो करके इसको हम ढक देंगे। लगभग दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर बढ़िया से इसको पकने देंगे नीचे से। तो लगभग डेढ़ मिनट के करीब हो गया है, चेक कर लेते हैं एक बार। वाह, ये देखिए एकदम देखने से ही पता चल रहा है सॉफ्ट नरम फूला फूला रुई की तरह से। तो बस जब इस तरह से फूला फूला हो जाए और आप एक बार इस तरह पैन को ना हिलाकर देखिए, हिल रहा है ना, यानी नीचे से बढ़िया सिक गया है। तो बस धीरे से इसको अब हम पलट देंगे। वाह, क्या मुझे कुछ कहने की जरूरत है? आप देख सकते हैं इसकी golden looking, fluffy, tasty golden. तो बस नीचे से भी इसको एक मिनट लो फ्लेम पर बढ़िया से सिकने देंगे। तो चलिए एक मिनट करीब हो गया है, नीचे से भी चेक कर लेते हैं। परफेक्ट, एकदम बढ़िया, बहुत ही मस्त बनते हैं ये पैनकेक। आपको बनाते बनाते वक्त तक मुंह में पानी आ जाएगा। ये देखिए पीछे से बनाए ना एकदम बढ़िया कलर का गोल्डन, बहुत ही अच्छे रोस्ट हो गए हैं हमारे व्रत वाले रोस्टी। तो चलिए फटाफट इसे निकालते हैं एक प्लेट पर। और बनाने में देखा समय बहुत ही कम लगता है इसको। सुपर। तो चलिए मैं आपको इसके अप्पे भी बनाकर दिखा देती हूँ। मान लीजिए ऐसा पैन ना हो तो आप इसको किसी भी बड़े तवे पर छोटे छोटे पैनकेक की फॉर्म में बना सकते हैं। तड़का पैन जो होता है ना, जिससे आप दाल में तड़का लगाते हैं, उसमें भी डालकर आप बना सकते हैं। या फिर आपके पास इस तरीके का अप्पे पैन हो तो आप इसमें भी बना सकते हैं। बहुत ही फ्लफी नरम फूले फूले आपके अप्पे व्रत वाले तैयार हो जाएंगे नए फ्लेवर में। और इस पर लगा देंगे एक लिड। लगभग डेढ़ मिनट के करीब आप मीडियम फ्लेम पर इसको बढ़िया से पकने दें। चेक कर लेते हैं।
परफेक्ट, आप देख सकते हैं नीचे से गोल्डन कलर दिख रहा है। तो बस इस स्टेज पर धीरे से आप इसको पलट दें। बहुत ही बढ़िया, ये देखिए क्या मस्त गोल्डन कलर आया है, क्रिस्पी करारा, अंदर से सॉफ्ट। तो सभी को इसी तरह पलट देंगे और नीचे से भी एक मिनट सिकने देंगे। और लीजिए बहुत ही प्यारे फ्लफी फूले फूले गोल्डन अप्पे हैं हमारे व्रत वाले, बिल्कुल रेडी। तो चलिए गैस को ऑफ करते हैं और इनको भी निकाल लेंगे और इसी तरह हम बाकी सारे रोस्टी तैयार करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये इनोवेटिव रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ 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 जल्दी से कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको आज की ये नए स्टाइल की व्रत की रेसिपी कैसी लगी। और अगर आप इसको बनाएं तो उसके फोटो आप मेरे साथ इंस्टाग्राम पर ज़रूर शेयर करें, मुझे बहुत खुशी होगी। लीजिए हमारा सेकंड भी बहुत ही बढ़िया फ्लफी एकदम स्पॉन्जी और गोल्डन कलर का तैयार हुआ है व्रत वाला रोस्टी। तो चलिए इसको भी निकाल लेंगे। और ये लीजिए बिल्कुल तैयार है हमारे झटपट बनने वाले व्रत के व्रत वाले रोस्टी। लग रहे हैं ना एकदम बढ़िया, नरम सॉफ्ट, फूले फूले और दिखने में कितने सुंदर दिख रहे हैं। इतने सॉफ्ट हैं कि मुंह में जाते ही घुल जाएंगे। ऊपर से आप देख सकते हैं इसका गोल्डन क्रिस्प और अंदर से एकदम सॉफ्ट, ये देखिए जालीदार। पूरे व्रत में आप नौ दिन यही बनाकर खाना चाहेंगे क्योंकि इस रेसिपी से आपका मन नहीं भरेगा। हल्की फुल्की है, पेट को ठंडक देने वाली है, साथ ही साथ हेल्दी और टेस्टी है, बच्चे भी इजीली खा सकते हैं। और इस व्रत वाली चटनी के साथ जब आप इसे खाएंगे तो खाकर मजा आ जाएगा। इस व्रत वाले रोस्टी में आपको ढेर सारे फ्लेवर, चावल का, दही का, नारियल का, मूंगफली का, बहुत ही स्वादिष्ट और बढ़िया रेसिपी। आप इसे जरूर बनाएं, यकीन मानिए आप इसे पूरे व्रत में बनाना चाहेंगे। तो आप भी बनाएं, मुझे जरूर बताएं कि ये आपको व्रत की यूनिक स्टाइल की रेसिपी कैसी लगी। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है फ्रेंड्स तो प्लीज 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 ढेर सारे लाइक कीजिए, सभी फैमिली फ्रेंड सोशल साइट्स पर शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी तरह अपना प्यार मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक पर भी जरूर दें। सभी रेसिपीज की आप डिटेल्स मेरी वेबसाइट CookwithParul dot com पर देख सकते हैं। Thank you for watching cook with Parul. जय हिंद, जय भारत।